नमस्कार, मैं तनीशा कफ्षा 11 की छात्रा, आज मुदस जे के आउसे पर अपनी मा के लिए एक कवीता प्रस्तुत करना चाहती हूँ, जो कुछ इस प्रकार है मा, बिमार हो तो दवा बन जाती है, तुटे दिल की दुआ बन जाती है, दोप से काने मुझे छट पर लेकर जाती है, फिर अपनी ही छाया में बठाती है मा, तु कैसे पढ़ लेती है मिलो दूर से मिरे अंतरमन की बात कैसे मुझे हर वक्त कहती है कि आशकर, अच्छे हैं हालाद जैसे ही तुझसे बात करने का खयाल आता है उसे वक्त तु सामने से बात करने आ जाती है मा, क्यों मेरा हर दर्ड तुझे मुझसे जादा सताता है क्यों मेरा हाथ का बनाया खाना तुझे सबसे जादा भाता है तु मुझको भरते भरते खुद को खाली कर लेती है क्या तु लिखते लिखते मेरी किसमत खुद के कागजा जाली कर लेती है क्या क्यों तुझे मेरा हर पटा क्वाब सीना है क्यों तुझे अपना हर सपना मेरे अक्ष से जीना है मेरी मा मेरे लिए मुझसे जादा मैनत करती है मेरे बाद सोती है और मुझसे पहले उत्ती है सब कुछ मेरे लिए मुझसे जादा करती है जादा पड़ी लिखी नहीं है मेरी मा, फिर मेरी हर बात बोलने से पहले ही समझ लेती है अंत में मैं तुस यही कहना चाहती हूँ कि सब कह रहे हैं आज मा का दिन है, ऐसा कौन सा दिन है जो मा के बिन है मा को देकर मुश्कुरा लिया करो यारो, क्या पता किसमत में हज लिखा ना हो मौत के लिए तो कई सारे रास्ते हैं, पर जन्म लेने के लिए केबल एक ही है मा, धन्यवाद